नमस्कार दोस्तों, अभी मैं लाटघाट में हूँ और ये आदित्य शांति कुंज औषधालय है। मैं बता दूँ कि जो लोग बवासीर से परेशान हो, जिनको लंबे समय से बवासीर हो और वो बवासीर की सटीक इलाज नहीं करा पाए हों, तो वो एक बार लाटघाट आए। ये आदित्य शांति कुंज औषधालय है, यहाँ आयुर्वेदिक दवा मिलती है और दवा भी ऐसी उम, कि लोगों को तमाम लोगों को अभी जब मेरी डॉक्टर साहब से बात होगी तो आपको पता चलेगा कि तमाम लोगों को नया जीवन मिला है यहाँ से। अ, मैं सीधे रुख कर लेता हूँ डॉक्टर साहब का। क्या हाल-चाल है डॉक्टर साहब?
ठीक है, ठीक।
अ, डॉक्टर साहब शुरू करने से पहले अ, मैं आपका प परिचय कर लूँ ताकि दर्शक हमारे जान जाएँ कि किनसे बात हो रही है हमारी।
अच्छा अच्छा। हम डॉक्टर जय कुमार दुबे लाटघाट सतना रोड गली में।
हुँ। बवासीर की बात कर रहे हैं हम।
हम बवा
बवासीर एक ऐसा रोग है कि अ, बवासीर के रोगी हर घर में मिलते हैं। तो अ, एक जटिल समस्या है बवासीर की, लोगों को सटीक इलाज नहीं मिलता है तो लोग इधर-उधर जाते हैं और जीवन भी उससे बहुत प्रभावित रहता है। तो किस तरह की दवा आप करते हैं?
बवासीर की दवा केवल हम आयुर्वेद से करते हैं और उसको अन्य हमारी दवा अन्य देशों में जाती है।
हुँ।
जो लोग बहुत परेशान हो जाते हैं तो हमारी दवा लेकर जाते हैं।
हुँ।
केवल एक बार दवा दस दिन के ले जाके खाने में मरीज़ पूर्णतः आराम हो जाता है।
हुँ।
फिर इसको दोबारा नहीं आना है।
बवासीर कितने प्रकार की होती है वैद्य जी?
छह प्रकार की बवासीर होती है, एक खूनी, एक बादी होती है, ये दोनों बहुत भयंकर होती है और इसका ऑपरेशन सफल नहीं है।
अच्छा।
ऑपरेशन करा करा कर लोग आए हैं।
हुँ।
आज हम बीसों वर्ष से दवा कर रहे हैं। बीसों वर्ष में कम से कम चार पाँच लाख आदमी को मैं ठीक कर दिया हूँ
हुँ।
और बहुत इनाम भी आया है विदेशों से।
अच्छा।
हाँ, कोई कम कम से कम आठ देशों से हमारे पास इनाम आया है।
कोई ऐसा किस्सा बताइए। हुँ।
कोई जैकेट दिया है तो कोई कुछ दिया है।
तो अ, थोड़ा-सा ये बताइए 6 प्रकार की जो बवासीर होती है अ, उसमें सबसे खतरनाक आपने खूनी और बादी को बताया।
हाँ,
तो ये आराम कितने दिनों में हो जाता है आपकी दवा से?
दस दिन में, दस दिन में।
10 दिन में।
हाँ, जैसे जैसे आराम होगा आप दवा कम करते जाइए। यह नहीं कि बस दो या तीन खुराक में आपको आराम महसूस होने लगेगा।
कोई ऐसा किस्सा बताइए जो बवासीर से बहुत परेशान हो, ऑपरेशन भी कराया हो और उसको आराम आपके यहाँ आने से मिला हो।
एक बैंकॉक का आदमी था, पांच ऑपरेशन कराया था,
अच्छा।
तो हमारे के यहाँ आया तो उससे उसको लाभ मिला, अब एकदम खुश है।
हुँ। हुँ।
एक बम्बई का मरीज था, कहा कि डॉक्टर साहब हम एरोप्लेन से आपके यहाँ आ सकते हैं, इतना हमारे पास संपत्ति है, लेकिन हमको भोजन मशहूर नहीं होता है बवासीर से।
हुँ। हुँ।
हम क्या हम बवासीर की दवा देंगे, आप पत्थर भी खाएंगे तो पच जाएगा
हुँ।
और दस दिन में मस्सा उस्सा झड़ के ख़त्म हो जाएगा।
ये ये जो दवा आप गारंटी के साथ दे रहे हैं, तो ये दवा सिर्फ़ आप ही के यहाँ मिलती है कि और कहीं मिल जाएगी?
दवा हम रिसर्च किए हैं, बनारस से पढ़े हैं और उसको अब रिसर्च किए हैं, अपनी दवा सर्च करके उसको बनाते हैं, कूटते हैं, पीसते हैं, उसकी टेबलेट गोली बनाते हैं तो इसके बाद उसको सप्लाई करते हैं।
हुँ।
इसमें भस्म भी चलते हैं, अनेकों प्रकार के भस्म, महँगे महँगे भस्म।
ये कितना वक़्त लगता होगा इन दवाओं को तैयार करने में?
एक दवा हमारी है, उसको बनाने में एक वर्ष लगता है, एक को एक महीना लगता है, फिर उसको खाइए, सौ सौ बरी निश्चिंत रहिए, स्वस्थ रहिए।
हुँ। बवासीर, बवासीर एक बहुत जटिल रोग है, जिनको होता है और वह सही जगह से इलाज ना करवाएँ, तो बवासीर एक ऐसा रोग है कि आपको उठने, बैठने, खाने, पीने हर चीज़ में परेशान कर देगा। ऐसा आप बोल सकते हैं कम शब्दों में कि जीवन अस्त-व्यस्त हो जाता है। लेकिन अगर आपको बवासीर हो तो आप लाटघाट आएँ, शांति कुंज औषधालय, डॉक्टर अजय कुमार दुबे जी हैं। मेरी वीडियो बनाने के बाद इनसे काफ़ी लोग जुड़े और काफ़ी लोगों को आराम मिला। उन्हीं लोगों का फ़ोन आया कि एक बार फिर इनकी वीडियो बननी चाहिए क्योंकि बवासीर से जो लोग परेशान हैं और सही जगह पे नहीं आ पाते हैं तो उनका काफ़ी नुकसान होता है। वो दवा में पैसा भी लगाते हैं और आराम भी नहीं होता है। लेकिन ये एक सुकून की जगह है, अच्छी जगह है और यहाँ अच्छा इलाज होता है। मैं थोड़ा-सा इनका दिखा दूँ, जो ये हाथ से बनाते हैं, देखिए ये सब दवाइयाँ हैं। ये आपको एक भी रेडीमेड दवा नहीं दिखेगी। ये दवा है जो इन्होंने हाथ से तैयार किया हुआ है। ये डब्बा थोड़ा खोलिए, कोई खोलने वाला है? ये डब्बा थोड़ा खोलिए। तो ये चीज़ें ये हाथ से बनाते हैं, इन्होंने बाकायदा पढ़ाई किया है इसकी और इनके पास और भी दवाइयाँ मिलती है, साटिका, गठिका, गठिया और फालिस की भी ये दवा करते हैं। फ़िलहाल मुख्य रूप से ये बवासीर के बेहतरीन डॉक्टर हैं, अच्छी इलाज करते हैं बवासीर का और यहाँ से बहुत सारे लोगों को लाभ भी मिला है। तो अगर आप भी बवासीर से परेशान हैं, बवासीर का सही और सफल इलाज कराना चाहते हैं तो एक बार शांति कुंज औषधालय लाटघाट आएँ, डॉक्टर अजय कुमार दुबे जी से मिले। और अच्छा ये बताइए कि हमारा वीडियो देख कर आया जो आएगा उसको कुछ वरीयता है, कुछ लाभ मिलेगा?
हाँ, जो वीडियो देख कर आएगा उसको वरीयता तो रहेगी रहेगी।
रहेगी, क्योंकि हमारी वीडियो देखकर आपसे काफ़ी लोग जुड़े हैं।
और रही नहीं ऐसी ऐसी बात जिसको पैसा नहीं है वो उसको भी मैं जब आ जाता है तो फ्री में दवा दे देता हूँ, लेकर जाओ खाओ।
हम्म। अच्छा, ऐसे लोग भी आ जाते हैं, परेशान हैं, पैसा नहीं है।
हाँ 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 और रविवार के दिन हमारे लड़की की पुण्यतिथि रहती है, उस दिन हम फ्री में दवा देते हैं, रविवार के दिन।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो अब तो ये बताए हैं तो रविवार को ही ज़्यादा लोग आएँगे।
आएँगे तो वो तो ऊपर वाले देंगे ना।
हाँ।
अच्छा चलिए, डॉक्टर साहब हैं ईमानदार किस्म के हैं, व्यवहार भी इनका सही है और दवा तो गजब की है, ये बवासीर को ठीक कर देते हैं, ये मुझे भी पता है, मेरे भी जानने वाले बहुत सारे लोग यहाँ से दवा ले गए और उनको आराम मिला। कुछ बोलना चाहते हैं?
एक एक बम्बई का मरी गुजरात का मरीज़ था, बवासीर से उसकी पूरी बॉडी काली हो गई थी।
हम्म। हम्म।
उसका पीछे का इतना सूज गया था कि वो पाखाना नहीं कर पा रहा था।
हम्म।
उसका आइडियो है, हमारे में भेजा था, रिकॉर्डिंग है, उसको थोड़ा सा एक बार सुन लीजिए।
हम्म। नहीं चलिए ठीक है, पब्लिक ही नहीं करेंगे क्योंकि आ, है ठीक है, उसको आराम मिला ना?
एकदम आराम मिला।
हम्म। तो
एक ही बार की दवा में, दूसरी बार फिर आना नहीं है।
चलिए मैं एक बार लास्ट में फिर बता दूं कि अगर आप बवासीर से परेशान हो, आपको किसी प्रकार की बवासीर हो, चाहे वो खूनी हो, बादी हो, चाहे जिस प्रकार की बवासीर हो, मस्से वाली बवासीर हो, तो आप एक बार लाट घाट आए, आदित्य शांति कुंज, लाट घाट के मेन रोड से दो ढाई सौ मीटर दूर इनका आदित्य शांति कुंज के नाम से औषधालय है। मैं इनसे ही एक बार पता पूछ लेता हूँ। अपने यहाँ का पता बताइए, अपना नाम बताइए और मोबाइल नंबर बताइए।
हमारा पता है डॉक्टर जय कुमार दुबे, लाटघाट सतना रोड, गली में है।
हम्म। हम्म।
चौक से सौ कदम आएंगे तो गली पड़ेगी, उसी गली में अंदर चले आइएगा। आदित्य संत के साल से लिखा हुआ है।
चलिए मोबाइल नंबर बताइए।
चौरानवे बावन उन्यासी इक्यासी निन्यानवे।
एक बार इंग्लिश में बताइए इसको।
चौरानवे बावन उन्यासी इक्यासी निन्यानवे।
चलिए मैं स्क्रीन पे इनका नंबर भी डाल दूंगा, आप बाकायदा उस पर फ़ोन करके इनसे संपर्क कर सकते हैं। और आप लंबे समय से अगर बवासीर से परेशान हो या किसी भी प्रकार की बवासीर हो तो आप उस बवासीर से निजात भी पा सकते हैं। बाकी वीडियो देखकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा।
हाँ।
और जिन लोगों को वीडियो से आराम मिला है वो भी कमेंट करिएगा और बताइएगा कि हाँ मुझे आराम मिला है। अगले किसी वीडियो फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।